The last topic of daily scan. इस टॉपिक पर अपन बात करेंगे Telecommunication Bill के बारे में। रिसेंटली यानी कि 18 दिसंबर को ही ये लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था। यदि अपन देखें ये बिल इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी टेलीकम्युनिकेशन रिलेटेड बिल हैं वो 1950 या उससे मेजरली पुराने हैं, जैसे टेलीग्राफ एक्ट 1885 का और उसके अलावा वायरलेस टेलीग्राफी 1933 का और 1950 में टेलीग्राफ वायर्स एक्ट इंट्रोड्यूस किया गया था। ये तीनों एक्ट अभी इस नए बिल के द्वारा रिपेल कर दिए जाएंगे जब ये पास होगा। इसके अलावा ये 1997 के ट्राई एक्ट यानी कि telecom regulatory agency of India, उस एक्ट को भी अमेंड करेगा और ये तीन एक्ट को कंप्लीटली हटा देगा। अब यदि ब्रॉड फंक्शंस अपन देखें तो ये टेलीकम्युनिकेशन पूरे के पूरे स्ट्रक्चर के लिए एक मेजर स्ट्रक्चरल चेंजेस प्रपोज, प्रपोज करता है और बहुत ही ज़्यादा रिवॉल्यूशनरी माना जा रहा है। क्यों, अपन अभी समझते हैं। सबसे पहले इसके प्रोविजंस में आते हैं तो यदि अपन देखें तो एंटायर जो लाइसेंसिंग रेजीम है उसे ये बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर दिया जाएगा। कैसे? यदि आज की डेट पे जब भी लाइसेंसिंग करना होता है तो more than 100 types of licenses, registration या परमिशन चाहिए होती है। ये इन रजिस्ट्रेशन को ज़्यादा से ज़्यादा कोडिफाई कर देगा एक सेंट्रल फॉर्म में जिसमें ये सारी परमिशंस लिया जा सकेगा, यानी clubbing of multiple permissions and licenses. इसीलिए माना जा रहा है ये लाइसेंसिंग राज के ज़माने में जब ये लॉ लाया गया था से चेंज होकर ये ऑथराइजेशन लॉ की तरफ बढ़ रहा है, जहां पर आपको लाइसेंस नहीं merely authorisation to setup telecommunications की जरूरत होगी। यानी कि जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम था उसे लिबरलाइज किया जा रहा है, ये कहने का मतलब है। सेकंड, यदि अपन बात करते हैं स्पेक्ट्रम के असाइनमेंट पे, आज यदि अपन देखें तो जहां से सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था 2012 में जो टू जी स्पेक्ट्रम केस के बारे में था, इस केस के बाद से सुप्रीम कोर्ट ने जो अलोकेटेड स्पेक्ट्रम थे उन्हें कैंसिल कर दिया गया था और एलिगेशन ऑफ करप्शन लगा था। तब से यूनानिमसली स्पेक्ट्रम का auction has become a uniform practice. अब यदि आप देखोगे तो ऑक्शन का मेथड बहुत ही ग्लोबली डिबेटेड टॉपिक है, क्योंकि यदि आप India का स्पेक्ट्रम के ऑक्शन की रेट्स देखोगे तो वो ग्लोबली सबसे ज़्यादा तरफ है, जबकि रेट्स टू द कंज्यूमर्स, चाहे वो डेटा हो या ओवरऑल प्लान्स हो, वो सबसे सस्ते हैं। इस वजह से ऐसे गुड्स पर जिसका सोशल बेनिफिट देना पड़ता है, बिकॉज जैसे जैसे टेलीकम्युनिकेशन बढ़ता है सोसाइटी डेवलप होती है, तो ऐसे सोशल गुड्स के लिए माना जाता है ऑक्शन तरीका सही नहीं रहता है, क्योंकि इनसे प्राइस ज़्यादा बढ़ जाती है और social benefit <coughs> I am sorry social benefit derive नहीं हो पाता है। That is one way.
इस हाँ, इसके अलावा भी इसमें माना गया है कि auctioning would be the major method. जैसे अभी ऑक्शन हो रहा है स्पेक्ट्रम का, यही मेथड कंटिन्यू किया जाएगा। बट इसके अलावा administrative allocation for satellite broadcast service भी इंट्रोड्यूस हुआ जाएगा। यानी कि जैसे सर्विसेज जैसे कि स्टारलिंक जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन यूज करके इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं, ये उनकी डिमांड रही है। Elon Musk लगातार डिमांड कर रहे थे कि ऑक्शन मेथड नहीं यूज करना चाहिए, बल्कि एडमिनिस्ट्रेटिव तरीके से बार्गेन करके, नेगोशिएट करके आ, लेना चाहिए। इस वजह से Elon Musk की एक मेजर जीत मानी जा रही है और इस प्रपोजल से, इस एक्ट के बनने के बाद बहुत जल्दी स्टारलिंक की एंट्री हो सकती है India में, ऐसा एनालिस्ट मान रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारे रीपर्पसिंग या रीअसाइनमेंट, मतलब कि स्पेक्ट्रम का एक्सचेंज, पर्पस चेंज करना, ये सब परमिट किया गया है इस बिल के अंदर। यदि अपन इंडस्ट्री में बात करें तो एक तरफ जहाँ रिलायंस जियो था जो लगातार स्पेक्ट्रम के एलोकेशन बाय ऑक्शन की बात कर रहा था, वहीं पे जितने अजन अदर मेजर प्लेयर्स हैं, चाहे वो एयरटेल हो, चाहे स्टारलिंक ऑफ मस्क हो या अमेजॉन का कूपर हो, ये सब एडमिनिस्ट्रेटिव मेथड को प्रेफर कर रहे थे। इनका कहना था कि ग्लोबली कहीं पर भी सैटेलाइट के जरिए ऑक्शन नहीं किया गया है। ऐसा इसलिए भी किया जाता है क्योंकि जब आप सैटेलाइट से सर्विसेज प्रोवाइड करते हो वो किसी टेरिटरी पर रेस्ट्रिक्ट नहीं रहता है, बल्कि वो अक्रॉस द ग्लोब कहीं पर भी सर्विस प्रोवाइड कर सकता है। इस वजह से spectrum allocation is not a better way, बल्कि आप एडमिनिस्ट्रेटिवली जैसा रेट एलोकेट करो, जैसे डिवाइड करो, अंडरस्टैंड करो, उसके बाद अलॉट करो। दिस वाज द कंटेंशन और इसी को सरकार ने एक्सेप्ट किया है। एक मेजर पावर दिया गया है इस बिल में इंटरसेप्शन और सर्च पावर्स का। यहाँ पर क्या होगा, जो मॉनिटरिंग और इंटरसेप्शन के लिए सरकार के पास पावर रहेगा। कौन सी सरकार के पास? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। किस ऑर्डर पर? तो वही नॉर्मल जो कंडीशंस होती हैं, जैसे कि यदि सिक्योरिटी ऑफ स्टेट की बात हो, या तो कभी इंसाइटमेंट ऑफ ऑफेंस की बात हो, कोई ऑफेंस को इंसाइट कर सके, या पब्लिक ऑर्डर थ्रेटन हो, इन सारी कंडीशंस पर सरकार मैसेजेस को इंटरसेप्ट कर सकती है, ऐसा इस बिल में क्लियर कहा गया है। और telecom services को पब्लिक सेफ्टी के ग्राउंड्स में सस्पेंड भी किया जा सकता है। ये अभी भी मौजूद है। हालांकि 2021 में एक रूल्स स्टार्ट किए गए थे डीओटी के द्वारा, डिपार्टमेंट ऑफ telecommunications के द्वारा, वो इस रूल को सस्पेंड कर दिया गया था and that became the overarching framework जो टेलीग्राफ।
एक्ट 1885 के अंदर इशू किए गए थे उसके बाद भी टेली पुराने रूल्स को यूज किया जाता है। वापस से ये रूल लाना यानी कि सिंपल सी बात है, गवर्नमेंट के पास जो पावर है टेक ओवर का वो ज्यादा बढ़ जाता है in case of public safety. इसके अलावा यदि अपन बात करें ट्राई के मेंबर्स को कैसे अपॉइंट करे जाए, इसकी वजह से ट्राई के जो 1997 का एक्ट है उसमें भी अमेंडमेंट किया गया है और अब जो चेयरपर्सन है और मेंबर जरूरी नहीं है किसी गवर्नमेंट का ही मेंबर हो, इसे प्राइवेट कंपनी से भी हायर किया जा सकता है। बट कंडीशन दी है चेयरपर्सन के लिए 30 years of experience in the telecommunication industry and members के लिए 25 years of qualification and experience in the telecommunication industry, तब उसे हायर किया जा सकता है। इसके अलावा जो यूएसओएफ था, यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड, इस फंड को 1885 के टेलीग्राफ एक्ट के तहत स्टैब्लिश किया गया था। इसका मेजर एम क्या था कि जो अनसर्व्ड एरियाज हैं वहां पर Telecommunication services को एक्सटेंड करने के लिए यूटिलाइज किया जाए। अब इस यूएसएफ को डिजिटल भारत निधि के रूप में रीनेम कर दिया जाएगा। इसके पर्पस को भी एक्सपैंड कर दिया गया है। ये वाला पर्पस अनसर्व्ड एरियाज में नेटवर्क बढ़ाना सेम है। इसके अलावा आर एन डी के लिए भी इसके फंड्स को यूटिलाइज किया जा सकता है, ये भी बात किया गया है। मोर यदि अपन बात करें एडजुकेशन रूट, यदि कोई गलती होती है या प्रॉब्लम आती है तो आप कैसे ग्रीवेंसेस को एड्रेस कर सकते हो, इसके लिए थ्री टायर मेथड प्रपोज है। सबसे पहले यदि बात करें तो एडजुगेटिंग ऑफिसर की बात की गई है, इनको सामने आप अपने ग्रीवेंसेस ला सकते हो। इनका जो लेवल होगा वो जॉइंट सेक्रेटरी या उनसे ऊपर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में उनकी अथॉरिटी होगी। यदि आप इनके भी उससे सेटिस्फाइड नहीं हो जजमेंट से तो आप एक अपील्स कमिटी में फिर से अपील कर सकते हो विद इन थर्टी डेज। यहाँ appeal committee would be headed by additional secretary या उनसे ऊपर के मेंबर को। एंड फाइनली टीडीएसएटी यानी कि जो ट्राई का फाइनली एजुकेशन अथॉरिटी है जिसे 2000 में सेटअप किया गया था, उसमें फाइनली अपील किया जा सकता है। सब टॉप टू इस तरीके से थ्री लेवल ग्रीवेंस रिड्रेसल मेथड है। इसके अलावा एक और स्पेसिफिक बात की गई है कि जितने भी अनयूज्ड स्पेक्ट्रम है वो सरकार वापस ले सकती है। यदि सरकार वापस लेती है तो प्राइवेट एंटिटी जिसने परचेस की थी उसे जीरो रिफंड मिलेगा, कुछ भी पैसा वापस नहीं मिलेगा। बट इसके अलावा इनको, इन प्राइवेट एंटिटीज को शेयर करना, ट्रेडिंग करना स्पेक्ट्रम का परमिट किया गया है ताकि इनकी रेवेन्यू यूटिलाइजेशन मैक्सिमम हो सके।
इसके अलावा यदि गवर्नमेंट के कुछ पावर्स देखें तो गवर्नमेंट के पावर्स को बढ़ाया गया है, जैसे empowers the government to seek interception disclosure अपन ने बात करी है, वही security of the state and public order के कंडीशंस में यदि सरकार को लगे कुछ इन दोनों क्राइटेरिया का थ्रेट है तो वो मैसेजेस को इंटरसेप्ट कर सकती है, डिस्क्लोज कर सकती है और उस हिसाब से एक्शन ले सकती है। इसके अलावा central government can take over the telecom network, यानी कि ये एक नया प्रोविजन इंट्रोड्यूस किया गया है which many analyst are saying is extremely draconian, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम रेडिकल स्टेप है, क्योंकि यहाँ पर complete take over by central government की बात की गई है in case of national security और during the war. This was not the provision जो पहले मौजूद था। यदि अपन इश्यूज की बात करें तो कुछ मेजर इश्यूज जो आते हैं इस एक्ट में, सबसे पहला है spectrum allocation की। यदि अपन बात करते हैं spectrum allocation, जैसे अपन ने देखा एडमिनिस्ट्रेटिव वे से भी बात की गई है, इसका क्या प्रोसीजर फाइल होगा ये अभी तक क्लियर नहीं। रूल बुक्स में उसकी प्रॉपर एंट्री जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट के 2012 के जजमेंट के बाद से नॉर्मली ऑक्शन मेथड प्रिफर किया गया है, लेकिन India में जब भी एडमिनिस्ट्रेटिव एलोकेशन हुआ है तो करप्शन के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़े हैं और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है टू जी spectrum corruption case. तो क्या ये फिर से मैटर कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाएगा? क्या ये 2012 की रूलिंग के अगेंस्ट है? ऐसे क्वेश्चंस उठते हैं और क्या ये वापस से करप्शन तो बढ़ावा नहीं देगा? इसके अलावा यदि अपन देखते हैं तो एक पर्टिकुलर जो बात कही गई है इस बिल में वो है कि गवर्नमेंट सेटअप कर सकती है स्टैंडर्ड्स ऑफ एनक्रिप्शन, यानी कि जहां पर ऑलरेडी गवर्नमेंट के बीच और companies like Telegram, WhatsApp, Signal, ये सब के बीच में कंफ्लिक्ट रहा है, जहां पर these companies on one hand signal that encryption is important for the privacy as well as for their own running, उनकी कंपनी के बेसिक आइडियोलॉजी के भी पर्पस में है। बट गवर्नमेंट ऑफन डिमांड करती है कि ऑन द रिक्वेस्ट आप एनक्रिप्शन को तोड़ो, क्योंकि सिक्योरिटी ब्रीचेस इन मैसेजेस के थ्रू ऑफन किए जाते हैं और identify the first source message बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो क्या एनक्रिप्शन के स्टैंडर्ड तोड़े जा सकते हैं? ये डाउटफुल है इस बिल में। इसके अलावा क्लॉज 20 में क्लियरली बोला गया है, जो अपन ने बात करी है इंटरसेप्शन ऑफ सर्विसेज, लेकिन इस इंटरसेप्शन में एक बात कही गई है कि पब्लिक ऑर्डर और सिक्योरिटी ऑफ स्टेट पर, बट यहां पर जो इंपॉर्टेंट है, जो प्रिवेंटिव क्लॉजेस हैं वो fundamental rights of citizens, particularly Puttaswamy judgment के बाद प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट रिकॉग्नाइज की गई है, हो सकता है ये ऑफन उसको थ्रेटन करे। इस वजह से यदि ऐसा हो तो कुछ डेफिनेटली सेफगार्ड्स फॉलो करना चाहिए और उसके बाद इसे इंट्रोड्यूस करना चाहिए, ऐसा एनालिस्ट मानते हैं। इसके अलावा ट्राई में फाइनली हो सकता है प्राइवेट मेंबर्स की एंट्री के बाद कॉर्पोरेट अपॉइंटीज की संख्या बढ़ जाए और TRAI could become mere a puppet at the hands of government, ऐसा भी माना जा रहा है। <clears throat> कुछ डेफिनेशन जो डिफाइन की गई है एक्ट में वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड एंडेड है, ओपन एंडेड है। इस वजह से माना जा रहा है telecom services की डेफिनेशन के अंदर बहुत बहुत सारे ऐसे सर्विसेज जैसे कि व्हाट्सएप, जैसे कि जूम, इस तरीके के या गूगल मीट, इस तरीके के अप्लाई जो इंटरनेट बेस्ड सर्विसेज हैं वो भी telecom services के अंदर आ जाएँगे, इंक्लूडिंग ओटीटी। तो ये क्लियरली डिफाइन नहीं है क्या these services would be included in the act, क्योंकि इससे पहले 2022 में एक ड्राफ्ट Telecommunication Bill आया था, उसमें सेपरेटली ओटीटी मेंशन किया गया था, बट इस बिल में बिकॉज एक्सप्लिसिटली रिकॉग्नाइज नहीं किया है तो एनालिस्ट डाउटफुल है क्या ये सारी कंपनीज इंक्लूडेड होंगी या नहीं। तो जैसे ही अपन आगे बढ़े तो एक बात इंपॉर्टेंट है कि telecommunication is an important revolution of the twenty first century. इसके लॉ को मॉडर्नाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो एक्ट है उसी के तरफ एक बड़ा मूव है, but at the same time एक बात और याद रखना है कि जो नेसेसरी सेफगार्ड्स हैं, जो कॉशंस एक्सपर्ट ने मार्क किया है, उसे रेक्टिफाई किया जाए, because fundamental rights of the citizen, growth of the telecommunication industry as well as uh, proper regulation, both are important. That's all for this topic. Thank you and have a great day.